Hello guys, this is Manju Kumari and welcome to beginning for learning. आज हम करने वाले हैं एट्थ क्लास का जो हमारे हिस्ट्री है उसका फर्स्ट चैप्टर के MCQ क्वेश्चन हम कर रहे हैं। इसमें मैंने ये सारे क्वेश्चन पूरा चैप्टर पढ़ के बनाए हैं, तो अगर आप इसका थ्योरी वाली वीडियो ना भी देखते हो तभी आप यहाँ से क्वेश्चन आंसर से भी पूरे चैप्टर को कंप्लीट कर सकते हो। वैसे अगर आप इस चैप्टर को देखोगे तो बहुत ज़्यादा लॉन्ग चैप्टर नहीं है ये। तो चलिए शुरू करते हैं। तो प्रश्न नंबर एक है, कुछ तारीखों को महत्वपूर्ण मानने का पैमाना क्या होता है? पहली बात तो ये है कि जो हमारी एट्थ क्लास की हिस्ट्री है उसमें जो है वो मॉडर्न हिस्ट्री के बारे में दिया गया है, मतलब अंग्रेज़ों ने किस तरह से भारत पे जो है अपना अधिग्रहण किया उसके बारे में जानकारी दी गई है। तो यहाँ पर जो है उस समय की ही बात की गई है कि अंग्रेज़ों के टाइम में ये जब जो भी उस टाइम इतिहास लिखा गया था, है ना, तो उस इतिहास को महत्वपूर्ण मानने का पैमाना क्या था। ऑप्शन नंबर एक है, क्योंकि हम कुछ खास घटनाओं को महत्वपूर्ण मानकर चलते हैं, मतलब जो कुछ खास घटनाएँ महत्वपूर्ण होती हैं उन्हीं तारीखों को जो है वो महत्वपूर्ण माना जाता है। दूसरा ऑप्शन है, उन तारीखों को कोई महत्वपूर्ण युद्ध हुआ, मतलब जिस तारीख को कोई महत्वपूर्ण युद्ध हुआ होता है उस तारीख को महत्वपूर्ण माना जाता है। ऑप्शन नंबर तीसरा, जिस तारीख को राजा राजगद्दी पर बैठता है उस तारीख को जो है वो इतिहास में महत्वपूर्ण माना जाता है। ऑप्शन नंबर चार, राजकुमार के जन्मदिन की तारीख जो भी होती है उसे महत्वपूर्ण माना जाता है। तो प्रश्न में ये पूछा गया है कि कौन सी तारीख है जिसे महत्वपूर्ण माना जाता है, मतलब तारीखों को महत्वपूर्ण मानने का पैमाना होता क्या है एक्चुअली में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, मतलब क्योंकि हम कुछ खास घटनाओं को महत्वपूर्ण मानते हैं, मतलब ऐसे है कि इतिहास में हमें कोई खास घटनाएँ महत्वपूर्ण लगती हैं उन्हीं को महत्वपूर्ण माना जाता है। जैसे अगर मैं बात करूँ 1857, 1857 में क्या हुआ था, यहाँ जो है 1857 में विद्रोह हुआ था, है ना, जब अंग्रेजों के खिलाफ हुआ था ये विद्रोह, तब क्या हुआ था, इस वजह से इस तारीख को जो है वो महत्वपूर्ण माना जाता है, है ना। अगर मैं और बात करूं कि और भी कोई तारीख जो है वो महत्वपूर्ण है, जैसे अगर मैं बात करूं कि 1947 ये तारीख महत्वपूर्ण है, क्यों महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस दिन बहुत ही एक महत्वपूर्ण घटना जो हुई थी कि हमारा देश आज़ाद हुआ था। तो जिन तारीख को कोई महत्वपूर्ण घटना घटी होती है उस तारीख को महत्वपूर्ण माना जाता है। तो दूसरा प्रश्न है, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? ऑप्शन नंबर एक लॉर्ड डलहौजी, ऑप्शन नंबर दो माउंटबेटन, ऑप्शन नंबर तीन वॉरेन हेस्टिंग्स या ऑप्शन नंबर चार इनमें से कोई नहीं। तो जो भारत का पहला गवर्नर जनरल था वो था वॉरेन हेस्टिंग्स, ठीक है।
प्रश्न नंबर तीन, भारत का आखिरी गवर्नर जनरल या बाद में इसको वायसराय कहने लगे थे तो वायसराय कौन था? यानी आखिरी गवर्नर जनरल कौन था? पहला गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग्स था, आखिरी कौन सा था? ऑप्शन नंबर एक माउंटबेटन, ऑप्शन नंबर दो हेस्टिंग्स यानी वॉरेन हेस्टिंग, ऑप्शन नंबर तीन विलियम बेंटिक, ऑप्शन नंबर चार इनमें से कोई नहीं। ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन हो गया कि इसमें से एक ऑप्शन तो वैसे ही कट गया, चौथा इनमें से कोई नहीं वाला है ना, वैसे हो भी सकता है इनमें से कोई नहीं है, तो आप जवाब दीजिए। तो इसका आंसर हो जाएगा लास्ट जो वायसरॉय था यानी गवर्नर जनरल था वो था माउंटबेटन। माउंटबेटन आपको पता ही है जब 1947 में देश का हमारा विभाजन हुआ था, देश आज़ाद हुआ था, माउंटबेटन ही जो है वो उस टाइम गवर्नर जनरल था। तब माउंटबेटन ने ही बोला था कि भारत जो है वो पंद्रह अगस्त को आज़ाद हो जाएगा, ठीक है। लेकिन शर्त ये रखी गई थी कि अगस्त पंद्रह अगस्त को भारत आज़ाद तो कर दिया जाएगा अंग्रेजों के द्वारा, लेकिन भारत के दो हिस्से कर दिए जाएंगे, ठीक है, दो हिस्से जो है वो कर दिए जाएंगे, ये शर्त रखी गई थी और दो हिस्से कर भी दिए गए थे, भारत और पाकिस्तान, ठीक है। तो प्रश्न नंबर चार है, अंग्रेजों के समय में भारत में तारीखों को महत्वपूर्ण मानने का क्या पैमाना था? यानी अंग्रेज जो थे वो कौन सी तारीख को महत्वपूर्ण मानते थे, क्या पैमाना वो उन्होंने सेट किया हुआ था किसी भी तारीख को महत्वपूर्ण मानने के लिए। ऑप्शन नंबर एक है अंग्रेज अधिकारियों की नीतियाँ, उपलब्धियाँ या गतिविधियाँ, यानी जिस तारीख को अंग्रेजों ने कोई गतिविधियाँ की है, कोई उपलब्धि प्राप्त किया, उस तारीख को महत्वपूर्ण मानते थे वो। ऑप्शन नंबर दो, वही अंग्रेजों ने कोई महत्वपूर्ण लड़ाई की उस तारीख को महत्वपूर्ण मानते थे। ऑप्शन नंबर तीन, महत्वपूर्ण घटना, यानी अंग्रेजों के जीवन से संबंधित कोई महत्वपूर्ण घटना हुई है वो उस तारीख को महत्वपूर्ण मानते थे। या ऑप्शन नंबर चार, महत्वपूर्ण कोई जीत उन्होंने हासिल की है उसे महत्वपूर्ण मानते थे। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारे पास ऑप्शन नंबर एक, यानी मतलब अंग्रेज उसी तारीख को कोई महत्वपूर्ण मानते थे जिसमें उन्होंने कोई अच्छी कोई उपलब्धि प्राप्त की है, कोई जीत प्राप्त की है, कोई महत्वपूर्ण उन्होंने कोई गतिविधि की है। तो बाकी सारे ऑप्शन में भी यही चीज़ें आ रही हैं, लेकिन पहले ऑप्शन में सारी चीज़ें इकट्ठी करके बता दी हैं, इसलिए पहला ऑप्शन राइट आंसर है। प्रश्न नंबर पाँच, ब्रिटिश भारत का इतिहास, the history of British India, ये पुस्तक किसने और कब लिखी थी? प्रश्न नंबर एक, जेम्स मिल ने अठारह सौ सतारह में लिखी थी। प्रश्न नंबर दो, लिटन ने लिखी थी 1871 में। ऑप्शन नंबर तीन, रिपन ने लिखी थी 1856 में। या ऑप्शन नंबर फोर, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, जेम्स मिल ने लिखी थी अठारह सौ सतारह में the history of British India, यानी भारत का इतिहास।
प्रश्न नंबर छः, जेम्स मिल ने भारत के इतिहास को किन तीन कालखंडों में बांटा था? जेम्स मिल ने। तो ऑप्शन नंबर एक है प्राचीन, आधुनिक और वर्तमान। ऑप्शन नंबर दो Hindu, Muslim, British. Option number तीन हिंदू, मुस्लिम, सिख। ऑप्शन नंबर चार इनमें से कोई नहीं। तो जेम्स मिल ने भारत को तीन कालखंडों में बांटा था, वो थे ऑप्शन नंबर दो में हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश। क्योंकि आपने देखा है कि पहले उसने उस अकॉर्डिंग ही अंदाज़ा लगाया होगा कि पहले हिंदू राजाओं का भारत पे ज़्यादा ही नियंत्रण था, है ना। उसके बाद मुस्लिम आते हैं, जैसे अगर हम मुस्लिम में बात करें तो मुग़ल वगैरह आते हैं, है ना। फिर मुस्लिम के बाद फिर जाके जो है वो ब्रिटिश शासन आता है। तो इस अकॉर्डिंग उन्होंने जो है इसको समय को बांटा था। तो प्रश्न नंबर सात है, वॉरेन हेस्टिंग्स भारत के गवर्नर जनरल कब बने थे? वॉरेन हेस्टिंग जो थे वो फर्स्ट गवर्नर जनरल थे, जो कि हम पिछले क्वेश्चन में बात कर चुके हैं कि ये पहले गवर्नर जनरल थे भारत के। अब बात यह है कि ये भारत के गवर्नर जनरल बने कब थे? ऑप्शन नंबर एक seventeen seventy four, option number दो seventeen seventy three, option number three seventeen seventy five, option number four seventeen seventy eight. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा seventeen seventy three, option number second. प्रश्न नंबर आठ है, निम्नलिखित में से किसको लगता था कि भारत यूरोप से पीछे था? अंग्रेजों के आने से पहले धार्मिक भेदभाव, जाति बंधन, धार्मिक अंधविश्वास यहाँ पर भारत में फैला हुआ था। अंग्रेजों अंग्रेज ही लोगों को सभ्यता के राह पर ले जा सकते हैं। मतलब किसको लगता था ऐसा कि भारत तो बिल्कुल ही असभ्य लोग रहते थे यहाँ, भारत यूरोप से पूरी तरह से पीछे था। निम्नलिखित में से किसको ऐसा लगता था? ऑप्शन नंबर एक जेम्स मिल, ऑप्शन नंबर दो महात्मा गांधी, ऑप्शन नंबर तीन वॉरेन हेस्टिंग, ऑप्शन नंबर चार मोहम्मद अली जिन्ना। तो इनमें से जो ये जेम्स मिल थे, ऑप्शन नंबर एक इसका सही है, जिन्हें ऐसा लगता था कि भारत यूरोप से बिल्कुल ही पीछे है, यहाँ के लोग असभ्य हैं, इनको अंग्रेज ही जो है विकसित कर सकते हैं, सभ्य बना सकते हैं। और प्रश्न नंबर नौ, इतिहासकारों ने मतलब जो जो बाद में हम भारतीय इतिहासकारों की बात कर सकते हैं, उन्होंने भारतीय इतिहास को किन कालखंडों में बांटा? जेम्स मिल ने तो हिंदू, मुस्लिम, ब्रिटिश में बांटा था। भारतीय इतिहासकारों ने भारत के इतिहास को किन कालखंडों में बांटा था? ऑप्शन नंबर एक है प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक। ऑप्शन नंबर दो हिंदू, मुस्लिम, ब्रिटिश। ऑप्शन नंबर तीन हिंदू, मुस्लिम, सिख और ऑप्शन नंबर चार इनमें से कोई नहीं। तो इसका ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा। भारतीय इतिहासकारों ने भारत के इतिहास को प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक इतिहास में बांटा।
प्रश्न नंबर दस, औपनिवेशीकरण किसे कहते हैं? ये तो बहुत ही आसान सा सवाल है। ऑप्शन नंबर एक है, जब एक देश पर दूसरे देश के दबदबे से आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक बदलाव आते हैं। ऑप्शन नंबर दो, राजाओं की युद्ध प्रणाली को कहते थे। ऑप्शन नंबर तीन, राजाओं द्वारा विजित प्रदेश को औपनिवेशीकरण कहते थे। और ऑप्शन नंबर चार, उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जब कोई एक देश किसी दूसरे देश पर जो है वो अपना दबदबा जमाता है तो वहाँ जो भी आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक बदलाव आते हैं उसे औपनिवेशीकरण कहते हैं। जैसे उन्होंने अंग्रेज़ों ने भारत पर अपना अधिकार जमाया, तब यहाँ बहुत सारे चेंजेस आए इस तरह के, ठीक है। प्रश्न नंबर ग्यारह, इतिहास लिखने के लिए इतिहासकार किन स्रोतों का प्रयोग करते हैं? यानी जो अंग्रेज़ों के टाइम का इतिहास है उसे लिखने के लिए कौन से स्रोतों का प्रयोग किया गया है? ऑप्शन नंबर ए, अंग्रेज़ों के सरकारी रिकॉर्ड। ऑप्शन नंबर दो, प्रशासन अभिलेख। ऑप्शन नंबर तीन, पत्र और ज्ञापन, नोट्स और रिपोर्ट्स। ऑप्शन नंबर चार, उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, इन सब का प्रयोग किया गया। क्योंकि अगर हम बात करें इस वाले क्वेश्चन में, अंग्रेज़ों के जो भी उस टाइम के इन्होंने रिकॉर्ड्स थे, अगर मैं बात करूँ अंग्रेज़ों के लिखे गए रिकॉर्ड्स वगैरह थे, उनके अभिलेख थे, ये सब ही मिला था ना। कॉमन लोगों की लिखी हुई चीज़ तो पहली बार मिली थी, क्योंकि छपता भी लोगों का कुछ भी नहीं था, लोगों के बारे में लिखा भी कुछ नहीं था, तो अंग्रेज़ ही थे जो इन चीज़ों को लिख के रखते थे, तो हमारे पास मेनली तो वही चीज़ें हैं ना। प्रश्न नंबर बारह, अंग्रेज़ों की मान्यता थी कि चीज़ों को क्या सोचते थे अंग्रेज़? ऑप्शन नंबर एक, लिखना चाहिए चीज़ों को। ऑप्शन नंबर दो, नहीं लिखना चाहिए, या ऑप्शन नंबर तीन, दोनों वो कहते हैं कुछ चीज़ों को लिखना चाहिए, कुछ चीज़ों को नहीं लिखना चाहिए। ऑप्शन नंबर चार, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। अंग्रेज़ उनका कहना था कि चीज़ों को हमेशा लिखना चाहिए, वो इस चीज़ पर बहुत फोकस देते थे कि चीज़ों को लिख के रखना चाहिए। प्रश्न नंबर तेरह, अब वही वाला है कि अंग्रेज़ों के अनुसार चीज़ों को लिखना ज़रूरी क्यों था? ऑप्शन नंबर एक, चीज़ों का अच्छी तरह से अध्ययन किया जा सकता था। ऑप्शन नंबर दो, उन पर वाद विवाद किया जा सकता था। ऑप्शन नंबर तीन, सबूत के तौर पर इस्तेमाल किए जा सकते थे। ऑप्शन नंबर चार, उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, उपरोक्त सभी। प्रश्न नंबर चौदह, अंग्रेज़ों ने महत्वपूर्ण दस्तावेजों को संभाल कर रखने के लिए क्या बनवाया था? ऑप्शन नंबर एक, अभिलेखागार बनवाए थे। ऑप्शन नंबर दो, संग्रहालय बनवाए थे। ऑप्शन नंबर तीन, दोनों बनवाए थे। ऑप्शन नंबर चार, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, अभिलेखागार भी बनवाए थे उन्होंने और संग्रहालय भी बनवाए थे अपने दस्तावेजों को संभाल के रखने के लिए। और प्रश्न नंबर पंद्रह, खुशनबीसी सुलेखन बीस कौन होते थे? ऑप्शन नंबर एक, जो दस्तावेजों की बहुत सुंदरता से नकल उतारते थे। ऑप्शन नंबर दो, अभिलेखागार की देखभाल करने वाले। ऑप्शन नंबर तीन, रिपोर्ट तैयार करने वाले। ऑप्शन नंबर चार, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, जो दस्तावेजों को बहुत ही सुंदरता से लिखते थे, उनकी नकल उतारते थे, उन्हें खुशनबीसी या सुलेखन बीस कहते थे।
प्रश्न नंबर सोलह, भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार कब बनवाया गया था? ऑप्शन नंबर एक 1920 के दशक में, ऑप्शन नंबर दो 1930 के दशक में, ऑप्शन नंबर तीन 1940 के दशक में, ऑप्शन नंबर चार इनमें से कोई नहीं। तो भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार 1920 के दशक में बनवाया गया था, यानी ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर सतारह, अंग्रेजों के लिए सर्वेक्षण का क्या महत्व था? यानी सर्वेक्षण करवाते थे वह इलाकों का, तो क्यों करवाते थे? ऑप्शन नंबर एक, उनका विश्वास था कि किसी देश पर शासन करने के लिए उनको जानना जरूरी है। ऑप्शन नंबर दो, सर्वेक्षण से मिट्टी की गुणवत्ता, जीव जंतुओं, पेड़ पौधों की जानकारी मिलती। ऑप्शन नंबर तीन, स्थानीय इतिहास और फसलों की जानकारी मिलती। ऑप्शन नंबर चार, उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, क्योंकि अंग्रेजों को लगता था अगर किसी भी इलाके पे नियंत्रण करना है, शासन करना है, तो वहाँ के लोगों की जानकारी होनी चाहिए, वहाँ की मिट्टी की जानकारी होनी चाहिए, जीव जंतु किस तरह के हैं, पेड़ पौधे किस तरह के हैं, लोगों का इतिहास किस तरह का, ताकि उसके अकॉर्डिंग लोगों को मनाया जा सके, उन पर नियंत्रण किया जा सके, है ना। तो गुणवत्ता भी देखना जरूरी ताकि वो वहाँ किस तरह की फैक्ट्री लगा सकें, कुछ उगा सकें। अगर बंजरी भूमि है तो वहाँ पर नियंत्रण करने का क्या मतलब बनता है, ठीक है। तो प्रश्न नंबर अठारह, अंग्रेजों के अनुसार किसी इलाके पर शासन करने के लिए किन बातों को जानना जरूरी था, जो कि पिछले वाला ही जैसा आंसर है ये। ऑप्शन नंबर एक, मिट्टी की गुणवत्ता। ऑप्शन नंबर दो, फसल और जीव जंतुओं की जानकारी। ऑप्शन नंबर चार, पेड़ और स्थानीय इतिहास की जानकारी। ऑप्शन नंबर चार, उपरोक्त सभी। तो इसका भी राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर चार ही है, इन सब की जानकारी होना जरूरी है। प्रश्न नंबर उन्नीस, रॉबर्ट क्लाइव हिंदुस्तान का नक्शा बनवाने का कार्य, मतलब रॉबर्ट क्लाइव ने हिंदुस्तान का रक्ष, जो रॉबर्ट क्लाइव थे हमारे गवर्नर जनरल, उन्होंने हिंदुस्तान का नक्शा बनाने का काम किसको सौंपा था? ऑप्शन नंबर एक, जेम्स रेनेल को सौंपा था। ऑप्शन नंबर दो, जेम्स मिल। ऑप्शन नंबर तीन, हेस्टिंग। ऑप्शन नंबर चार, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, जेम्स रेनेल को उन्होंने भारत का, हिंदुस्तान का नक्शा बनवाने का काम सौंपा था। प्रश्न नंबर बीस, ब्रिटेन की रानी विक्टोरिया का जो तीसरा बेटा था आर्थर, उसको कौन सी पदवी दी गई थी? ऑप्शन नंबर एक, duke of Connaught. Option number दो, बादशाह की। ऑप्शन नंबर तीन, वाइसरॉय की। ऑप्शन नंबर चार, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, ड्यूक ऑफ नॉट की उपाधि दी गई थी उसे। प्रश्न नंबर इक्कीस, सरकारी रिकॉर्ड से हमें क्या जानकारी नहीं मिलती है इनमें से? ऑप्शन नंबर एक, सरकारी अफसर क्या क्या सोचते थे, यानी सरकारी अफसर अधिकारी क्या सोचते थे उसकी जानकारी हमें सरकारी रिकॉर्ड से नहीं मिलती है। ऐसा तो था ही नहीं, ये तो गलत हो गई कि सरकारी रिकॉर्ड से सरकारी अफसर क्या सोचते ये जानकारी तो मिलती थी, तो ये ऑप्शन तो कट गया। ऑप्शन नंबर दो, सरकारी अफसरों की दिलचस्पी किन चीज़ों में थी, इस ये भी जानकारी हमें सरकारी रिकॉर्ड से मिलेगी, तो ये भी इसका आंसर नहीं है। ऑप्शन नंबर तीन, सरकारी अफसर किन चीज़ों को बनाए रखना चाहते थे, ये भी जानकारी सरकारी रिकॉर्ड से तो मिलनी ही थी ना।
तो राइट आंसर सिर्फ राट जो लास्ट वाला है हमारा फोर्थ वही बचा कि देश के दूसरे लोग यानी जो कॉमन लोग थे वो क्या महसूस करते थे उसकी जानकारी हमें सरकारी रिकॉर्ड से नहीं मिलती थी, क्योंकि सरकारी रिकॉर्ड्स में वो सब ऐड नहीं किया जाता था ना, उनमें तो अंग्रेज़ क्या सोचते वो सब अधिकारी क्या सोचते, उनकी क्या सोच थी, वो वही लिखते थे। जैसे विद्रोह होता था वो उनको इस तरह से विद्रोही मानते थे, लेकिन हमारे अगर दूसरे भारतीय लोगों के दृष्टिकोण से अगर देखें तो जो विद्रोह करते थे उनको राष्ट्रीय नेता माना जाता था, देशभक्त माना जाता था। तो सरकारी रिकॉर्ड से अंग्रेज़ों के विचारों के बारे में जानकारी मिलती है, दूसरे लोग क्या सोचते हैं उनकी जानकारी नहीं मिलती है। प्रश्न नंबर बाईस, देश के दूसरे लोग क्या महसूस करते थे इसकी जानकारी को प्राप्त करने के और क्या स्रोत है, क्योंकि सरकारी रिकॉर्ड से तो जानकारी मिलती नहीं थी ये। ऑप्शन नंबर एक, लोगों की डायरियाँ, तीर्थ यात्राएं। ऑप्शन नंबर दो, यात्राओं के संस्मरण और आत्मकथाएं। ऑप्शन नंबर चार, पुस्तक और सॉरी ऑप्शन नंबर तीन पुस्तक। ऑप्शन नंबर चार, उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, जो दूसरे लोग क्या सोचते हैं उसकी जानकारी प्राप्त की जाती थी इन सब चीज़ों से। तो ये आज का लास्ट प्रश्न है। अगर आप देखेंगे तो ये बहुत बड़ा चैप्टर नहीं है, तो अगर इतने क्वेश्चन आपने ये अच्छे से कर लिए जो महत्वपूर्ण सारे बन रहे हैं जो मैंने पूरे चैप्टर पढ़ के बनाए हैं, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं उस चैप्टर में, क्योंकि एट्थ क्लास का पहला चैप्टर है, उसमें जस्ट इंट्रोडक्शन ही दिया गया है कि हम आगे क्या पढ़ने वाले हैं। तो नेक्स्ट चैप्टर की वीडियोज़ मैं आने वाले टाइम में अपलोड करती रहूँगी, जब तक आप ये देखिए। Thank you so much guys. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि आपके सपोर्ट से ही मैं अच्छी वीडियो और अच्छे से बना पाऊँगी, है ना। तो thank you.